क्लास फोर सब्जेक्ट है GK chapter number three measuring units यानी कि मापक इकाइयाँ। Do in book only only book में ही फिल करना है। You must be familiar with the terms metre kilometre litre gram and kilogram. You must be familiar आप अवश्य ही परिचित होंगे। विद द टर्म्स इन शब्दावलियों से, जैसे कि metre kilometre litre gram and kilogram ये सब हमने पहले ऑलरेडी पढ़ रखा है। These are some units that are used to measure length, volume and mass respectively and are used as standard units of measurement. These are some units, यह कुछ इकाइयाँ हैं that are used to measure जो कि मापने के लिए काम में ली जाती है क्रमशः लेंथ यानी कि लंबाई, वॉल्यूम यानी कि घनत्व एंड मास यानी कि मात्रा एंड आर यूज्ड और उपयोग में ली जाती है as standard units of measurement प्राचीन मापक इकाइयों के रूप में। ये कुछ ऐसी इकाइयाँ हैं जो कि लेंथ, वॉल्यूम और मास मास मापने के लिए प्राचीन इकाइयों के रूप में यूज़ की जाती है, मापक इकाइयों के रूप में यूज़ की जाती है, जो हमने हमेशा से पढ़ते आए हैं। हाउ एवर जैसे भी there are some other measuring units that are used to measure different things. There are यहाँ कुछ there are some other measuring units कई और मापक इकाइयाँ हैं that are used to measure जो कि मापने के लिए यूज ली जाती है डिफरेंट थिंग्स अलग चीज़ें। यह कुछ ऐसी मापक इकाइयाँ हैं जो कि अलग अलग चीज़ें नापने के लिए यूज में ली जाती है। Some measuring units are given below कुछ यूनिट्स नीचे दिए गए हैं, मापक इकाइयाँ कुछ नीचे दी गई है। What do they stand for और वह किसके लिए यूज में ली जाती है। Number one, one pair is equal to two units. One pair यानी कि एक जोड़ा, एक जोड़े में कितनी इकाइयाँ होती है? दो, यानी कि एक जोड़े में कितनी चीज़ें होती है? दो। जैसे कि हम शूज़ पहनते हैं वो पेयर में पहनते हैं, ठीक है, और पेयर में कितने शूज़ होंगे? दो। एक पेयर में कितने शूज़ होते हैं? दो शूज़ होते हैं, यानी कि वन पेयर में कितने यूनिट्स होंगे? Two units. Number two is one dozen equal to twelve units. One dozen, एक दर्जन, एक दर्जन में कितने यूनिट्स होते हैं? ट्वेल्व, यानी कि बारह इकाई होती है एक डजन में। मान लो जैसे कि आपने रोजेस लिए हैं, अगर आपको वन डजन रोजेस चाहिए तो आपके पास कितने रोज होंगे? ट्वेल्व रोज होंगे। ऐसे ही आपने अगर नोटबुक्स खरीदी है और आप, आपके पास वन डजन नोटबुक्स है तो आपके पास कितनी टोटल नोटबुक हुई? Twelve notebook.
Number three is half a dozen. Half dozen यानी कि आधा डजन में कितनी होगी? सिक्स यूनिट्स होंगी, छह इकाई होगी। अगर वन डजन में ट्वेल्व है तो हाफ़ डजन में कितनी होगी? सिक्स, है ना, क्योंकि उसका आधा हो जाता है। Number four is one baker's dozen. Baker's dozen में कितने यूनिट्स होते हैं? थर्टीन डजन होते हैं। बाकी डजन डजन में मोस्टली ट्वेल्व यूनिट्स होते हैं, लेकिन बेकर्स डजन में कितने यूनिट्स होते हैं? थर्टीन यूनिट्स होते हैं। One gross equal to twelve dozen equal to one hundred forty four units. एक ग्रॉस में ट्वेल्व डजन होते हैं। एक ग्रॉस में कितने डजन होते हैं? ट्वेल्व डजन। और एक डजन में कितने यूनिट्स होते हैं? ट्वेल्व यूनिट्स। तो ट्वेल्व डजन में यूनिट्स कितने हो जाएँगे? One hundred one hundred forty four units. एक ग्रॉस में यूनिट होंगे one hundred forty four units और एक ग्रॉस में ट्वेल्व डजन होते हैं। अब one great gross, one great gross में one thousand seven hundred and twenty eight gross होते हैं, यानी कि twelve dozen gross. Number seven, one quire short paper, इसमें ट्वेंटी फोर शीट्स होती है। ये शीट को मापने के लिए होती है। ये जो मेजरमेंट है वो शीट्स को, यानी कि पेपर की जो शीट्स होती है उसको मापने के लिए यूज की जाती है। वन क्वायर शॉर्ट पेपर, इसमें ट्वेंटी फोर शीट्स होती है। वन रीम शॉर्ट पेपर, इसमें ट्वेंटी क्वायर शॉर्ट पेपर होते हैं, यानी कि four hundred eighty sheets. One square में ट्वेंटी यूनिट्स और वन रीम प्रिंटिंग पेपर में five hundred sheets. Okay, one quire short में twenty four sheets, one ream short paper में ट्वेंटी क्वायर्स यानी कि four hundred eighty sheets, one square में ट्वेंटी यूनिट्स और वन रीम प्रिंटिंग पेपर में फाइव हंड्रेड शीट्स आती है। तो आपके पास कितनी टोटल नोटबुक हुई? Twelve notebook. Number three is half a dozen. Half dozen यानी कि आधा डजन में कितनी होगी? सिक्स यूनिट्स होंगी, छह इकाई होगी। अगर वन डजन में ट्वेल्व है तो हाफ डजन में कितनी होगी? सिक्स, है ना, क्योंकि उसका आधा हो जाता है। Number four is one baker's dozen. Baker's dozen में कितने यूनिट्स होते हैं? थर्टीन डजन होते हैं। बाकी डजन डजन में मोस्टली ट्वेल्व यूनिट्स होते हैं, लेकिन बेकर्स डजन में कितने यूनिट्स होते हैं? थर्टीन यूनिट्स होते हैं। One gross equal to twelve dozen equal to one hundred forty four units. एक ग्रॉस में ट्वेल्व डजन होते हैं। एक ग्रॉस में कितने डजन होते हैं? ट्वेल्व डजन। और एक डजन में कितने यूनिट्स होते हैं? ट्वेल्व यूनिट्स। तो ट्वेल्व डजन में यूनिट्स कितने हो जाएँगे? One hundred one hundred forty four units. एक ग्रॉस में यूनिट होंगे one hundred forty four units और एक ग्रॉस में ट्वेल्व डजन होते हैं। अब one great gross, one great gross में one thousand seven hundred and twenty eight gross होते हैं, यानी कि twelve dozen gross.
Number seven, one quire short paper, इसमें ट्वेंटी फोर शीट्स होती है। ये शीट को मापने के लिए होती है। ये जो मेजरमेंट है वो शीट्स को, यानी कि पेपर की जो शीट्स होती है उसको मापने के लिए यूज की जाती है। वन क्वायर शॉर्ट पेपर, इसमें ट्वेंटी फोर शीट्स होती है। वन रीम शॉर्ट पेपर, इसमें ट्वेंटी क्वायर शॉर्ट पेपर होते हैं, यानी कि four hundred eighty sheets. One square में ट्वेंटी units और वन रीम प्रिंटिंग पेपर में five hundred sheets. Okay, one quire short में twenty four sheets, one ream short paper में ट्वेंटी क्वायर्स यानी कि four hundred eighty sheets, one square में ट्वेंटी units और वन रीम प्रिंटिंग पेपर में फाइव हंड्रेड शीट्स आती है।